Hello guys, A2Z technical institute में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं Laptop के मदरबोर्ड में Step Down Section का ऑन बोर्ड क्या वर्क होता है, क्या टेस्टिंग होता है, क्या टेस्टिंग स्टेप्स होते हैं और इसका सप्लाई कहां कहां जाता है और क्या फॉल्टी कंडीशन होता है। तो आइए हम आपको समझाते हैं कि कैसे पहचानेंगे Laptop के मदरबोर्ड में कि ये Step Down Section है। Step Down Section जानने के लिए हमें Laptop के मदरबोर्ड रखे हैं, इनमें से कोई भी मदरबोर्ड हम चूज़ करते हैं या सारे सामने रखे हुए हैं। इन सभी मैं समझाऊंगा कि Laptop के सेक्शन में, Laptop के मदरबोर्ड में जो Step Down Section है उसको हम कैसे पहचानेंगे। तो पहली बात तो ये कि Step Down Section के बारे में हम ऐसे जानेंगे। मल्टीमीटर को बजर रेंज पे हम लगाएंगे, दो आउटपुट कॉइल आपको मिलेगा, 4 मॉसफेट मिलेगा, ज़्यादातर 90%, 92%, 95%, 98%। जो ओल्ड मदरबोर्ड्स हैं उसमें 2 आउटपुट कॉइल, 4 मॉसफेट और दो आउटपुट कॉइल और कैपेसिटर आपको मिलेंगे। ये इसकी पहचान है। वोल्टिन सेक्शन से 19 वोल्ट की सप्लाई लेकर 3.3 वोल्ट और 5 वोल्ट ऑलवेज और 3.3 वोल्ट LDO जो सप्लाई निकालती है वो हमारा Step Down Section से ही निकलता है। Step Down Section का वर्क ये होता है कि 19 वोल्ट वोल्टिन सेक्शन से लेके, चाहे वो एन चैनल का हो चाहे पी चैनल का हो, वोल्टिन सेक्शन से 19 वोल्ट की डीसी पावर सप्लाई डीसी लेकर 3.3 वोल्ट LDO और 3.3 वोल्ट ऑलवेज और 5 वोल्ट ऑलवेज निकालती है। और ये 3.3 LDO, 3.3 volt LDO, on off switch, RTC section, BIOS, EC BIOS, IO पे चार्जिंग IC, battery connector और 5 वोल्ट ऑलवेज जो है VS, USB port, VGA port, HDMI port, PCH I chip, fan connector, HDD connector, ODD connector और LVDS connector पे पहुंचती है। और रहा हमारा 3.3 वोल्ट ऑलवेज, तो ये हमारा जाता है VS, PCH chip, IO chip, audio IC, LAN IC, keyboard, touchpad, BIOS और फैन कनेक्टर और HDD connector, LVDS connector पे हमारा 3.3 वोल्ट ऑलवेज पहुंचता है, 5 वोल्ट ऑलवेज पहुंचता है और LDO 3.3 volt बनाता है। Step Down Section हमारा 2 आउटपुट कॉइल, 4 मॉसफेट, 2 आउटपुट कैपेसिटर से हम इसकी पहचान करेंगे एनी मदरबोर्ड में कि ये Step Down Section है।
कैपेसिटर।
इसका वर्किंग मैंने आपको बता दिया।
जी।
सॉरी, इसका मैंने ये बता दिया है Step Down Section का कि ये वर्क क्या करता है और कितनी सप्लाई लेकर कितना सप्लाई इनपुट लेकर कितना सप्लाई आउटपुट प्रोवाइड करता है मदरबोर्ड्स को, और मदरबोर्ड में कहां कहां जाता है, कहां कहां जाता है। मैंने LDO 3.3 volt कहां कहां जाता है, on off switch, RTC section, EC BIOS, IO, charging IC, battery connector पे जाता है LDO 3.3 volt. और 5 volt always, VS, USB port, VGA port, HDMI port, fan connector, ODD connector, HDD connector, LVDS connector पे हमारा 5 वोल्ट ऑलवेज जाता है। 3.3 volt always, VS, PCH chip और जो मैंने बताया है वहीं पे जाते हैं। ये अलग अलग सेक्शन पे अलग अलग जगह जाते हैं, अलग अलग वर्क करते हैं। इसका वर्क है इनपुट वोल्ट 19 वोल्ट लेकर 3.3 वोल्ट ऑलवेज, 5 वोल्ट ऑलवेज और LDO 3.3 volt निकालती है। इसकी पहचान 4 MOSFET, 2 output coil, 2 output कैपेसिटर।
चार MOSFET output, दो आउटपुट कॉइल, दो कैपेसिटर।
ये हमारा कौन सा सेक्शन है?
ये आउटपुट सेक्शन है।
आउटपुट सेक्शन है, ये Step Down Section है, ये आउटपुट coil है, आउटपुट coil है, सही बोल रहे हो, आउटपुट कॉइल है, आउटपुट सेक्शन नहीं है, आउटपुट कॉइल है ये।
Step down output coil,
और 4 MOSFET माने हमारा 2 मॉस्फेट होता है मेन मॉस्फेट और 2 सपोर्टिंग मॉस्फेट होता है और 2 आउटपुट कैपेसिटर होता है।
output coil, capacitor होता है
ये बोर्ड हम हटाते हैं, ठीक है।
जी।
प्रॉब्लम क्या क्या आती है Step Down Section में? प्रॉब्लम ये आती है, Step Down Section अगर आपका शॉर्ट है तो प्रॉब्लम ये आएगा, या फॉल्टी है तो प्रॉब्लम आएगा। पहली बात तो डेड प्रॉब्लम आएगा, रीस्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा, ऑलवेज शॉर्टिंग प्रॉब्लम आएगा और शॉर्टिंग प्रॉब्लम आएगा। 4 प्रॉब्लम आते हैं Step Down Section से, भारी प्रॉब्लम होते हैं, क्योंकि 19 वोल्ट के बाद एक ऐसा Step Down Section ही होता है जो तुरंत वोल्टेज कंज्यूम करता है। डायरेक्ट वोल्टिंग सेक्शन 19 वोल्ट से डायरेक्ट 3.3 और 5 वोल्ट ऑलवेज निकालता है, LDO 3.3 signal बनाता है। ये हमारा G4 का मदरबोर्ड है और इसका Step Down Section मैंने बताया है, 2 output coil, 4 MOSFET, 2 supporting MOSFET, 2 main MOSFET और 2 आउटपुट capacitor.
Output capacitor,
अच्छा, इस हम ये कैसे जानेंगे कि Step Down Section फॉल्टी है? एक शॉर्टकट होता है कि शॉर्टकट में हम कैसे चेक करेंगे। मान लो ऑन बोर्ड हम बैठे हुए हैं, शॉर्टकट में हम कैसे चेक करेंगे कि Laptop के मदरबोर्ड में वोल्टिंग सेक्शन के अलावा जो Step Down Section है वो फॉल्टी है। ऐसा कैसे चेक करेंगे? तुरंत 2 सेकंड के अंदर ऐसे चेक करेंगे कि हम बोर्ड लेंगे और पहले पहचानना है, जैसे मैंने बताया है आउटपुट कॉइल, मॉस्फेट और कैपेसिटर।
capacitor,
तो इसको क्या करना है, रेड प्रोब को ब्लैक प्रोब को ग्राउंड रखेंगे रेड प्रोब को ग्राउंड रखेंगे, मल्टीमीटर को हथियार को बजर रेंज पे लगाएंगे और आउटपुट कॉइल को हम ग्राउंड से चेक करेंगे। अगर बीप आ रहा है, अगर बीप आ रहा है, बीप आ रहा है, अगर बीप आ रहा है तो Step Down Section short है।
ये आ रहा है। शॉर्ट है जी।
ग्राउंड से अगर आउटपुट कॉइल बीप कर रहा है तो ये जान लो कि हमारा Step Down Section में कोई प्रॉब्लम है, कोई दिक्कत है, मुझे उसकी ट्रेसिंग करनी पड़ेगी और उसका फॉल्ट मुझे निकालना पड़ेगा।
जी।
शॉर्टकट तरीका, ग्राउंड लगाएंगे, बजर लगाएंगे और ग्राउंड पे ब्लैक प्रोब देंगे और आउटपुट कॉइल हम चेक करेंगे और ग्राउंड वो बजर का बीप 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 आ रहा है आउटपुट कॉइल से, तो हमारा वोल्टेज सेक्शन वो Step Down Section short है।
बीप आ रहा है, आ रहा है। सही। शॉर्ट है।
ठीक है, ऐसे हम पता करेंगे। इसको सही करने के लिए हमें Step Down Section को ट्रेस करना पड़ेगा और इसकी आईसी लगी होती है पीछे, Step Down Section की आईसी लगी है पीछे, आगे भी लगी हो सकती है, ये पीछे लगी हुई है।
ट्रेन।
कभी क्या होता है कि जगह की वजह से पीछे कर देते हैं आईसी, और नहीं तो उसके नीचे ही लगा देते हैं, मॉसफेट के नीचे ही लगा देते हैं, ये मॉसफेट के ऊपर लगा देते हैं।
हम्म।
ठीक है, ये इसका Step Down Section का आईसी है। ठीक है,
जी।
ये हमारा है, ये देखिए हमारा दूसरा बोर्ड है, बोर्ड हमारा LA-7901P। ये हमारा LA-7901P है। ये इसका Step Down Section हम आपको दिखाते हैं, ज़रा जूम करिएगा। ये हमारा देखिए दो कॉइल आउटपुट, दो चार मॉसफेट है हमारे, ठीक है। और ये इसका आईसी है स्टेप डाउन का, यहाँ पे आईसी निकल चुकी है, आप देख सकते हैं यहाँ पे आईसी निकल चुकी है। तो ये हमारा Step Down Section है LA-7901P में, ठीक है। ये हमारा हो गया। इसको भी चेक करते हैं कि देखते हैं कि ग्राउंड से बीप कर रहा है अगर, तो फिर शॉर्ट होगा। ये बीप नहीं कर रहा है, इसका मतलब Step Down Section short नहीं है, शॉर्ट होगा तो बीप करेगा, अभी मैंने बताया उस बोर्ड में।
short. शॉर्ट नहीं। बीप करेगा, बीप करेगा।
और इसमें देखते हैं, ग्राउंड से चेक करना है, ये बीप कर रहा है, ये एक बीप कर रहा है, एक बीप नहीं कर रहा है, तो शॉर्टिंग है, ठीक है।
शॉर्टिंग है।
इसमें हम चेक करते हैं Step Down Section,
short.
ये शॉर्ट है, 3.3 वोल्ट शॉर्ट है, 5 वोल्ट ऑलवेज शॉर्ट नहीं है, तो इसमें कमी है, लेकिन आपको ट्रेस करना पड़ेगा, ठीक है।
सॉरी।
इसकी आईसी कहाँ पे है स्टेप डाउन की? स्टेप डाउन की आईसी देखिए पीछे आपको मिलेगी, ठीक है।
जी।
वहाँ जगह ना होने के कारण यहाँ पीछे इसकी भी आईसी निकली हुई है स्टेप डाउन की, ठीक है।
जी।
तो मैंने आपको वर्किंग बता दिया, टेस्टिंग बता दिया है, और ग्राउंड अगर फॉल्टी होगा तो कैसे हम उसको शॉर्टकट में चेक करेंगे स्टेप डाउन सेक्शन को, मैंने ये बता दिया है, ठीक है। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप हमेशा हमारे साथ बने रहिए। आगे हम आपको new model step down section के बारे में बताएंगे। धन्यवाद।